हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों आज आप सबके लिए मैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आई हूँ जो कि हमारा Cost Accounting का क्वेश्चन है, हमारे मटेरियल कंट्रोल चैप्टर से। ये क्वेश्चन आपको और भी तरीके से exam में आ सकता है। बेसिकली इसके अंदर हम लोग आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे Perpetual Inventory System के बारे में। तो उसके ऊपर एक क्वेश्चन है जो exam में बहुत ज़्यादा बोल्ड करके आया था और बच्चे कंफ्यूज थे कि उसके अंदर क्या लिखना है। पहले मैं आपको उस क्वेश्चन को समझाऊंगी कि उसके अंदर आप क्या लिखोगे एंड then उसके अंदर जो लिखना है उसको मैं आपको नोट्स के थ्रू समझाने की कोशिश करूंगी। क्वेश्चन क्या है हमारा, Perpetual Inventory System is an integral part of material control. जो ये फर्स्ट पार्ट यहाँ तक लिखा है ना, इसमें ये लोग बेसिकली Perpetual Inventory System का मीनिंग पूछ रहे हैं, ठीक है। उन्होंने बताया है कि एक इंटेग्रल पार्ट है, बट ये एक्चुअल में इंटेग्रल पार्ट है तो ये इसका बेसिक एक मीनिंग पूछा जा रहा है जो कि इतना घुमा के पूछ रहे हैं, बच्चे कंफ्यूज हैं कि इसके अंदर क्या लिखना है। तो सिंपल इसका मीनिंग, आफ्टर that इस स्टेटमेंट को डिस्कस करते हुए हमने इसके फीचर्स और एडवांटेजेस, यानी कि एडवांटेज, डिसएडवांटेज, फीचर्स, ऑब्जेक्टिव जो भी आपको आता है वो आप लोग इसमें लिख सकते हो। बेसिक क्वेश्चन है, मीनिंग, एडवांटेज, डिसएडवांटेज वगैरह लेके, बट क्वेश्चन में बच्चे हो गए थे कंफ्यूज। तो इसी के ऊपर आज की वीडियो लेके मैं हाजिर हो चुकी हूँ। सो आई होप आप लोग इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करोगे और इस वीडियो के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा अपना प्यार दिखाओगे ताकि ऐसी वीडियोस लेके मैं आती रहूँ। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सबको एक छोटी सी रिक्वेस्ट करनी थी कि मैंने अपने चैनल पर चेकआउट किया कि आप में से 96.4% लोग ऐसे हैं जो वीडियोस को देखते हैं, प्रॉपरली इंजॉय करते हैं, एंड तक वीडियो को देखते हैं और उनको कंसेप्ट भी क्लियर होता है, बट आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो। सो ये बहुत गलत बात है क्योंकि आपको नेक्स्ट आने वाले टॉपिक के बारे में कुछ भी अपडेट नहीं रहेगा। मैं आपके लिए importantquestions अपलोड करूँगी तो आपको कुछ पता नहीं चलेगा। हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा समझाया कुछ भी समझ आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं आपकी क्लास या आपके सब्जेक्ट के रिलेटेड कोई भी वीडियो डालूँ तो आपको पता चल जाए एटलीस्ट। सो इतनी थी एक रिक्वेस्ट थी बेसिक सी, अगर आपको अच्छी लगे तो आप लोग इसको फुलफिल ज़रूर कीजिएगा। चलिए क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा क्वेश्चन है, उसका आंसर देखिए क्या है। सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन के आंसर में बताएंगे एक्चुअल में Perpetual Inventory System होता क्या है, इसके बारे में हम लोग एक्सप्लेन करेंगे। अब देखो जो हमारा Perpetual Inventory System है इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर हम लोग, अ, हमारे इन्वॉल्व होता है ट्रैकिंग और अपडेट करना हमारे इन्वेंट्री यानी कि स्टॉक के जितने भी रिकॉर्ड हैं, आफ्टर एवरी ट्रांजैक्शन उन रिकॉर्ड्स को अपडेट करना, उन रिकॉर्ड्स को ट्रैक करना। जितना भी सामान हम लोग गुड्स को रिसीव कर रहे हैं, गुड्स को बेच रहे हैं या परचेज कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम लोगों ने उन गुड्स को ट्रैक करना है और उनके बारे में एक अपडेट बनाना है एवरी ट्रांजैक्शन के बाद। बेसिकली ये काम करती है हमारी Perpetual Inventory System है जो हमारी ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करती है आफ्टर एवरी सेल और आफ्टर एवरी परचेज, ठीक है। तो हमारे पास एक बेसिक रिकॉर्ड रहता है कि इतनी चीज़ें सेल हो गई, इतनी परचेज हो गई की है और इतना हमारा स्टॉक अभी स्टोर में अवेलेबल पड़ा है। तो ये काम करता है basic Perpetual Inventory System. In Perpetual Inventory System sale of stock item A sale of stock item increase cost of goods sold. अगर हम लोग सेल करते हैं, ठीक है, तो हमारी कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, जो गुड्स हमारे सेल हुए हैं उनकी कॉस्ट बढ़ जाती है अगर हम लोग सेल करते हैं। जैसे अभी मैंने चार प्रोडक्ट सेल किए थे वो चार सौ के थे, मैंने एक और प्रोडक्ट को सेल कर दिया तो हमारी कॉस्ट ऑफ सेल कितनी की होगी, पाँच सौ की हो गई। तो कॉस्ट ऑफ सेल, अ, गुड्स को सेल को जो इंक्रीज करती है ना, एवरी सेल इफेक्ट डालती है सी ओ जी एस पे। And also is updated in accounting records to ensure that the number of goods जो भी स्टोर या स्टोरेज में अवेलेबल हैं वो रिफ्लेक्ट करेंगे, क्योंकि हमारे इन्वेंट्री अकाउंट में तो ये इंश्योर करना है कि जो नंबर ऑफ गुड्स स्टोर में पड़े हैं वो कितने हैं, ठीक है, ताकि हम लोग आगे के डिसीजंस ले पाएँ, कितने मटेरियल की फ्यूचर में हमें ज़रूरत पड़ेगी, कितना और कम पड़ रहा है, कितना एडवांस में हमने लेके रखा हुआ है, तो वो सारे रिकॉर्ड्स को मेंटेन करने में हेल्प करता है Perpetual Inventory System. After every एक सिंगल टॉफ़ी भी अगर स्टोर से, ट्रॉफ़ी जो टॉफ़ी खाने वाली होती है एक रुपये वाली, अगर वो एक सिंपल सिंगल टॉफ़ी भी स्टोर से बाहर जा रही है ना, तो Perpetual Inventory System उसका रिकॉर्ड करेगा, ठीक है। एवरी सिंगल ट्रांजैक्शन को यहाँ पे रिकॉर्ड किया जाता है और इन डिटेल रिकॉर्ड किया जाता है, ठीक है, क्योंकि ये एक सिस्टम के थ्रू होती है, ह्यूमंस नहीं इसको करते, तो ये कंप्यूटराइज्ड है तो ईजीली हो जाती है। The perpetual inventory method does not attempt to maintain count of physical products. इसमें क्या होता है कि उसको बहुत सारे काउंट्स नहीं करने पड़ते, फिजिकली नहीं करना पड़ता। क्यू आर कोड स्कैन होते हैं ना प्रोडक्ट्स के, बड़ी बड़ी शॉप्स में आप लोगों ने देखा होगा, मॉल्स वगैरह में जाते हैं, प्रोडक्ट को मशीन पे स्कैन करते हैं, तो वही चीज़ है परपेचुअल इन्वेंट्री मेथड में हम लोग फिजिकली, अ, प्रोडक्ट्स को काउंट या मेंटेन नहीं करते, वो सब कुछ ऑटोमेटिक होता है। Perpetual inventory system are especially suitable for large companies that track high volume sales. जिनकी high volume sales है ना, large companies, उनके लिए ये जो हमारा मेथड है ये सूटेबल माना जाता है, बेस्ट माना जाता है। सो आई होप आपको इसका बेसिक मीनिंग क्लियर है, Perpetual Inventory System एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है। जिनको भी अभी तक इसके बारे में नहीं पता था, प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपको अगर समझ आ रहा है तो मेरी मेहनत सफल हो रही है। आफ्टर दैट हम लोग इसके देख रहे हैं कुछ advantage and disadvantage. I hope आप लोगों में से, अ, सबको ही पता होना चाहिए कि प्रोस मीन्स एडवांटेजेस और कॉन्स मीन्स डिसएडवांटेजेस, ठीक है। Advantage and disadvantages. Like all business management system, the perpetual inventory system is not all benefit, ठीक है। जैसे सभी बिजनेस के सिस्टम होते हैं वैसे ही परपेचुअल के सिस्टम में भी ये नहीं हम लोग कह सकते कि सभी फ़ायदे ही फ़ायदे हैं, कुछ फ़ायदे होते हैं, कुछ नुकसान भी होते हैं। तो ये डिपेंड करेगा हमारी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर Depending on the organization product, infrastructure, scale, capability, there are good reasons to choose और not choose perpetual inventory. यहाँ पे हम लोग किस रीज़न से उसको चूज़ कर रहे हैं तो ये डिपेंड करेगा ऑब्वियसली, क्योंकि हर चीज़ के अगर कुछ ना कुछ बेनिफिट्स हैं तो डिसएडवांटेज भी हैं, ये हमें हमेशा याद रखना है। तो हम लोग इसकी डिसएडवांटेज भी डिस्कस करेंगे ताकि आपको क्लैरिटी हो कि इसकी डिसएडवांटेज क्या है। सब, सबसे पहले हम लोग इसकी एडवांटेजेस की तरफ चलते हैं। देखिए, perpetual inventory is the preferred method of inventory method, जो मैनेजमेंट है ये प्रेफर्ड, यानी कि सब, सबसे ज़्यादा लोग इसी मेथड को प्रेफर करते हैं, स्पेशली जो बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस है जिनकी लार्ज वॉल्यूम ऑफ सेल्स है, ठीक है, तो वो लोग मोस्टली इसी को प्रेफर करते हैं क्योंकि ये ऑटोमेटिक होता है। अब इसका पहला एडवांटेज क्या है, access to the real time data, यानी कि जस्ट इन अ टाइम ये ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड कर देता है। ध्यान से देखिएगा, to, uh, the continuous recording of all transaction data, continuously record करता है। कोई सेल हुई, कोई रिटर्न किया, हमने कुछ डिस्काउंट दिया, सब कुछ creates a live database with instant access of all stakeholders. Live जितने प्रोडक्ट्स जा रहे हैं साथ के साथ वो अपडेट करता जाता है, ठीक है। तो this access let businesses make better decision, क्योंकि अब अगर हम लोग फिजिकली किसी को बिठाएँ कि तूने अकाउंट्स मेंटेन करने हैं, एक एक प्रोडक्ट जा रहा है उसकी ट्रांजैक्शन लेनी है और प्लस माइनस करके हमें प्रॉपर, प्रॉपर बताना है, प्रॉफिट हो रहा है, से डिस्काउंट हो रहा है, सेल हो रहा है, जो भी हो रहा है, तो वो पॉसिबल ही नहीं है, ठीक है ना। क्योंकि अगर हमारे पास दस कस्टमर लाइन में खड़े हैं तो फटाफट नहीं हो पाएगा। But this is machine based, computer based process, तो ये इंस्टेंट हो जाता है, इसमें फटाक से हमें रिजल्ट मिल जाता है और हमें डिसीजन लेने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है और हम लोग लेटेस्ट डाटा के बेस पे ही डिसीजन लेते हैं। So that is the biggest advantage of this. Second है माइक्रो लेवल डाटा कलेक्शन, यानी कि छोटी से छोटी चीज़ का भी ये डाटा कलेक्ट करता है, कोई भी एंट्री को ये स्किप नहीं करेगा। जैसे मैंने आपको बताया, अगर आप एक टॉफ़ी भी बाय करोगे ना तो उसकी ट्रांजैक्शन भी आपको शो होगी। तो data collection at the transactional level build a more detail, इसके अंदर हमें बहुत ज़्यादा एवरी सिंगल डिटेल मिलती है। तो जो हमें फ्यूचर की कंडीशंस के बारे में कोई भी अनुमान या तुक्का लगाने में कह सकते हैं हेल्प करती है। जो हम लोग प्रिडिक्शन करते हैं ना फ्यूचर के बारे में कि हम लोग अप जाएँगे, डाउन जाएँगे, बिजनेस कैसा चलेगा आने वाले मंथ्स में, सीजनेबल जैसे कि, अ, कोई फेस्टिवल्स के डेज हैं तो हम क्या सेल कर सकते हैं, तो ये फ्यूचर प्रेडिक्शन करने में हमारी हेल्प करेगी। लॉन्ग टर्म डिसीजन मेकिंग हमारे लिए ईजी हो जाएगी with the help of this detail. हमें पता चल जाएगा किस मंथ में कौन सी आइटम सबसे ज़्यादा सेल हो रही है, क्योंकि हमने वहाँ पे डिटेल ट्रांजैक्शंस लिए हैं। तो long term decision making become much easier with a more detailed paper trail that help identify performance indicators, जिससे हमारी परफॉर्मेंस जो है इंडिकेट होगी, धीरे धीरे इम्प्रूव होगी, हम लोग लॉन्ग टर्म के लिए बेस्ट डिसीजंस को टेक ओवर कर पाएँगे।
नंबर थर्ड, इससे हमारी क्या होती है, कॉस्ट रिड्यूस होती है। अगर इसी सभी प्रोसेस के लिए, यानी कि अब हमें जो यही छोटी छोटी ट्रांजेक्शन्स करनी है, अगर इसके लिए मैं कोई बंदे को हायर करूँ या स्टाफ अपॉइंट करूँ तो मेरा कितना कॉस्ट आएगा, आई थिंक आपको पता है। तो ओवरऑल कॉस्ट ऑफ इन्वेंट्री को मैनेज करने के लिए ड्रॉप सिग्निफिकेंटली बाय इम्प्लीमेंटिंग, हम लोग इम्प्लीमेंट कर सकते हैं इस सिस्टम को, जिससे हमारी जो वो कॉस्ट आने वाली थी ना स्टाफ को हायर करने वाली, इन्वेंट्री मैनेजमेंट करने के लिए, वो ड्रॉप यानी कि ख़त्म हो जाएगी, हमें वो कॉस्ट नहीं लगानी पड़ेगी। Through the initial cost of setting it up may be high, इसकी क्रो, डिपेंडिंग ऑन योर, इसको भी सेट करने की कॉस्ट कई बार हाई आ सकती है। जैसे कि हमने अगर अपनी कंपनी के अंदर इस सिस्टम को लॉन्च करवाना है, Perpetual Inventory System को, ठीक है, तो इसकी कॉस्ट भी हाई आ सकती है, डिपेंड करता है हमारी ऑर्गेनाइजेशन का साइज़ कितना है। तो ये तो है नहीं कि ये भी सस्ती पड़ेगी हमें, ये भी महँगी पड़ सकती है, पर ये लाइफ टाइम के लिए होगी। एक बार पे करोगे तो उसके बाद ये लाइफ टाइम के लिए। तो recurring staffing cost are prominent decrease by eliminating the need for daily manual checks and count by staff, saving both time and money. तो ये सारे जो स्टाफ के का, अ, काम होंगे, जो भी हम लोग स्टाफ को रख के काम करवाना चाहते हैं, डेली के मैनुअल्स चेक हो गए, कितना स्टाफ है, सब कुछ ये हमारा सेव करेगी, पैसा भी और टाइम भी। तो इसको लोग करवाते हैं बेसिकली अपने, अ, कंपनीज के अंदर इंस्टॉल इस मेथड को। तो ये डिपेंड करेगा कि हमारी कंपनी का साइज़ कितना। मेरी छोटी सी दुकान है और उसके अंदर अगर मैं इस सिस्टम को इंस्टॉल करा रही हूँ, एक बंदा नहीं लगना मुझे, अगर मैं उस बंदे को जॉब पे रख लूँ तो मुझे पाँच छः हज़ार रुपये सैलरी उसको देनी है, आठ हज़ार रुपये जो, अ, शॉप्स में, अ, लड़के काम करते हैं उनके, ठीक है। तो ऐसे छोटी सी शॉप में अगर मैं इस सिस्टम को इंस्टॉल कराऊंगी तो मुझे ये महंगा पड़ेगा। इसीलिए लिखा हुआ है ऑर्गेनाइजेशन के साइज़ पे डिपेंड करती है, और बार बार बोला जा रहा है कि बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए सूटेबल होती है, ठीक है। आफ्टर दैट थर्ड है, इसके थ्रू हम लोग इजीली किसी भी चीज़ को इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं क्योंकि डिटेल्ड में इंफॉर्मेशन है। With the continuous stream of transactional data, continuously transactional data जो है स्ट्रीम कर रहा है, तो you can investigate stock discrepancies more efficiently and accurately. तो हम लोग उसको ईजिली इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। अगर कुछ भी स्टॉक में इंफॉर्मेशन चाहिए या कुछ भी गड़बड़ी लग रही है, कोई भी सामान गायब हुआ लग रहा है, तो हम लोग इमीडिएटली इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं। Micro level data collections give you more accurate inventory numbers. छोटी से छोटी डाटा की कलेक्शंस ना हमें ईजी कर देती है किसी भी चीज़ के ऊपर। अगर हमने कोई भी इन्वेस्टिगेशन करनी है तो बहुत ज़्यादा ईजी हो जाती है। मोर एक्यूरेट इन्वेंट्री नंबर्स मिलते हैं हमें। तो making it easier to detect and prevent instance of shrinkage, counting errors and theft. अगर जो भी गलतियां या कोई भी चोरी हुई है सामान की, ईजिली हम लोग इसके थ्रू डिटेक्ट कर सकते हैं, ईजिली उसको पकड़ सकते हैं। हमें कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा अगर हमारे पास ये वाली ट्रांजैक्शनल रिकॉर्ड्स पड़े हैं।
उसके बाद अब आती हैं हमारी इसकी कुछ डिसएडवांटेजेस। आई होप आपको एडवांटेजेस क्लियर है। मैं दोबारा एक दो, अ, हेडिंग्स बता देती हूँ। रियल टाइम असेस डाटा है, रियल टाइम में हमें सारा उसका इन्फॉर्मेशन बताता है। सेकंड नंबर पे माइक्रो लेवल, छोटी से छोटी डिटेल को कलेक्ट करता है। थर्ड, कॉस्ट कम करता है हमारी। और फोर्थ, ईजिली इन्वेस्टिगेट हो जाता है इसकी हेल्प से। अगर ये ना हो तो हमें एक एक अपनी लेजर वगैरह फोलनी पड़ेगी, चेक करनी पड़ेगी, ट्रांजेक्शन्स को देखना पड़ेगा। That is very lengthy process. So next क्या है हमारी disadvantages. When it's comes to inventory management there is no one size fits all solution and the perpetual inventory method is no exception. Here are some reasons you may not want to choose is. या कुछ हम लोग रीजंस डिस्कस करेंगे जिसकी वजह से आप इस मेथड को चूज नहीं करना चाहोगे। बेसिकली यहाँ इसकी डिसएडवांटेजेस बताई जाएंगी, ठीक है। सबसे फर्स्ट है, इसके अंदर हमें टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंड रहना पड़ता है। हम लोग सेल्फ कुछ काम नहीं करेंगे, टेक्नोलॉजी पे डिपेंड रह रहे हैं, तो हमें कुछ उसकी नॉलेज नहीं है। अगर कल को एक भी दिन के लिए वो सिस्टम डाउन चला जाता है तो हमारा पूरा सिस्टम हिल जाएगा कंपनी का, ठीक है, क्योंकि हम लोग टेक्नोलॉजी पे डिपेंड कर रहे हैं। अगर एक दिन के लिए जैसे कंप्यूटर्स ख़राब हो गए या सिस्टम में कुछ हो गया, सिस्टम, अ, कह सकते हैं हैंग हो गया या कुछ हो गया, तो उस दिन एक दिन में हमारे तोते बोल जाएंगे ये ट्रांजैक्शंस चेक करने में। तो देखिए क्या लिखा हुआ है, implementing perpetual inventory system require significant technological infrastructure. Significance important technological infrastructure की ज़रूरत है, इंक्लूडिंग इसमें सॉफ्टवेयर अच्छा होना चाहिए, हार्डवेयर अच्छा होना चाहिए, tools like warehouse management software होना चाहिए, bar code, R F I D scanner and P O S system, सब कुछ होना चाहिए। तो इतनी सारी चीज़ों में से अगर कुछ भी गया ना तो सिस्टम की बैंड बज जाएगी। इसी वजह से यहाँ पे बोला गया था कुछ रीजंस बताएंगे जिसकी वजह से आप लोग इसको चूज़ नहीं करना चाहोगे, क्योंकि एक बार इसकी आदत पड़ी तो उसके बाद आपसे एक दिन के लिए भी वो कंपनी हैंडल नहीं होगी इस सिस्टम के बिना, ठीक है। इसके अंदर टू सिग्निफिकेंट चैलेंज आते हैं। फर्स्ट आती है सेटअप कॉस्ट, क्योंकि, अ, पूरा सॉफ्टवेयर हार्डवेयर उसको मेंटेन करना, उसको खरीदना बहुत महंगा होता है। तो सेटअप कॉस्ट क्या है, इसकी फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट जो भी है, इसकी buying, maintaining, deploying the software hardware, ये बहुत बड़ा चैलेंज है इसके अंदर। सेकेंडली, एम्प्लॉयज़ को उस सिस्टम के बारे में कुछ तो एम्प्लॉयज़ उसके आगे बैठेंगे ना, सिस्टम के आगे जो उसको देखेंगे कि वर्क कर रहा है, तो एम्प्लॉयज़ को उसकी ट्रेनिंग देना, उसके लिए उनको टाइम, मनी सब अप्लाई करना पड़ेगा, उसको प्रॉपरली टेक्नोलॉजी यूज़ करनी सिखानी पड़ेगी। तो ये देखा जाता है बाय कंपैरिजन पीरियोडिक जो हमारा Inventory System था, typically use manual process for counting and recording your inventory as well as making changes to your inventory ledgers. तो स्मॉल businesses हैं या जो लो वॉल्यूम इन्वेंट्री वाले हैं जिनका लिमिटेड बजट है, This may still be more feasible option. तो कह रहे हैं कि जो हमारा पीरियोडिक यानी कि पहले वाला जो Inventory System था ना, इसके मुकाबले वहाँ पे उसको बेस्ट माना जाएगा, क्योंकि वो उसमें हम लोग काउंटिंग, रिकॉर्डिंग वगैरह सब कर सकते हैं, और छोटे बिजनेस के लिए तो वो बेस्ट है जिनका लिमिटेड बजट है, पीरियोडिक पुराने वाला, ठीक है। तो हम लोगों को ये ध्यान में यहाँ पे रखना है कि इसकी एक डिसएडवांटेज है, यहाँ पे हमें टेक्नोलॉजी पे डिपेंड रहना पड़ेगा, उसके ऊपर उसको सेटअप के लिए कॉस्ट भी हाई पे करनी पड़ेगी, एम्प्लॉयज़ को भी उसकी ट्रेनिंग देनी पड़ेगी, और अगर एक भी दिन के लिए जैसे कुछ भी होता है तो पूरी तहस नहस हो जाएगी। सो, मैंने अपने वर्ड्स में आपको बोला है, आप लोग इसमें कुछ भी अपनी वर्डिंग में लिख सकते हैं। मेरा मेन मोटिव था कि आपको पॉइंट क्लियर हो। Second, margin of error. Through computers make fewer errors than human. Computer से भी गलतियां होती हैं, पॉसिबल है, ठीक है, इट इज़ पॉसिबल, क्योंकि कंप्यूटर्स में भी उस सिस्टम को इंसानों ने ही डाला है। तो आप लोगों को जैसे एआई है अब आया हुआ, कितना लॉन्च हुआ हुआ, तो एआई से भी हम लोग क्या बुलवाते हैं, वो क्या हरकतें करता है, कुछ का कुछ बोलता है, हम बोलते हैं ये कर दे तो वो कुछ और ही करता है। उसको एक प्रॉपर इंफॉर्मेशन चाहिए होती है कि एग्जैक्ट हमें क्या चाहिए, वो कंप्यूटर की लैंग्वेज है, वो हमें नहीं आती। तो वही है कि उसके अंदर भी कुछ एरर्स हो सकते हैं, ठीक है। It is possible specially as some human activities involve in some steps. तो जैसे कि मैंने बताया, ऊपर भी हमने देखा कि इसके लिए हम लोग लोगों को ट्रेनिंग देते हैं कि उस मैथ सिस्टम को कैसे हैंडल करना है, स्पेशली ह्यूमंस इसमें इन्वॉल्व हैं, ठीक है, कुछ एक्टिविटीज़ में ह्यूमंस इन्वॉल्व हैं, तो स्कैन करना वगैरह वगैरह में, जैसे प्रोडक्ट को, अ, मॉल्स वगैरह में जाते हैं, स्कैन कौन करता है, उस सिस्टम को यूज़ करना कुछ लोगों को सिखाया होता है ना, जो बिलिंग काउंटर पे खड़े होते हैं, प्रोडक्ट को स्कैन करते हैं और बिल्स वगैरह देते हैं, तो उसकी वजह से भी कुछ एरर हो सकते हैं, पॉसिबिलिटी है। This combine with the human tendency to adopt corrupt practice like theft make it necessary for physical count to verify inventory data. तो ये इंपॉर्टेंट यहाँ पे हो जाता है क्योंकि कंप्यूटर से भी गलतियाँ हो सकती हैं, तो यहाँ पे ये नेसेसरी हो जाता है कि हम लोग उसके साथ फिजिकली भी उन चीज़ों को काउंट करें ताकि जो भी डाटा हमारा वो सिस्टम हमें बना के दे, दे रहा है हम उसको वेरीफाई कर पाएँ, ठीक है। तो यहाँ पे हमें ये एक डिसएडवांटेज मान सकते हैं कि पहले हम लोग उसको मशीन से काउंट करवा रहे हैं और फिर फिजिकली हमें उसको काउंट करना पड़ रहा है ताकि हम चेक कर पाएँ कि हमारा डाटा इक्वल है, तो वो हमें डबल कॉस्ट पड़ जाएगी। तो इसी वजह से भी इसको एक बार डिसएडवांटेज में काउंट किया जाता है for businesses with low volume and high value products. Volume low है, हाई वैल्यू के प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि कार में डीलरशिप होगी या ज्वेलरी स्टोर्स हो गए। It make more sense to employ periodic inventory method and conduct physically inventory checks. तो इसके अंदर इस चीज़ की सेंस भी बनती है ना कि हम लोग अगर पीरियोडिक Inventory System को अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि हाई कॉस्ट वाले मतलब है, इसके अंदर प्रोडक्ट थोड़ा सा होगा, जैसे थोड़ा सा एक अगर हमने सोने की कोई छोटी सी भी चीज़ बनवा ली, चीज़ इतनी सी है, प्राइस कहाँ जा रहा है उसका, तो हाई वैल्यू प्रोडक्ट्स होते हैं। तो इसके अंदर कुछ सेंस भी बनती है कि अगर हम लोग इस इस तरह के काम के अंदर इस मेथड को, सिस्टम को अप्लाई करते हैं तो उसके अंदर अगर ये हमें रिकॉर्ड बना के देता है कि इतनी इतने की बिलिंग हो रही है और हम लोग उसको रीचेक करते हैं, तो ये सेंस भी बनता है, हम लोग उसको फिजिकली चेक कर सकते हैं क्योंकि सामान कम है, पैसे ज़्यादा हैं, ठीक है। बट अगर हम लोग बोलें ग्रोसरी स्टोर में इस चीज़ को कर सकते हैं, is that possible? Grocery stores में कितनी लंबी लाइंस होती हैं, अगर हम लोग उसको फिजिकली चेक करने जाएंगे तो हो नहीं पाएगा। बट अगर आप लोगों को मैं ये बताऊं, ये सिस्टम हमारे यहाँ पंजाब में, इंडिया में यूज़ होता है Perpetual Inventory System. आप लोगों ने मॉल्स वगैरह में देखा होगा, बिलिंग काउंटर्स में, आप लोग इंस्टा पे रील स्क्रॉल करते हो, वीडियोस में देखा होगा आपने। तो काउंटर पे, बिलिंग काउंटर पे वो लोग खड़े होते हैं दो, वो प्रोडक्ट उठाते हैं, उसको स्कैन करते हैं उसके स्कैनर के साथ और उसकी प्राइसिंग अपने आप बिलिंग हो जाती है। तो ये सिस्टम यूज़ किया जाता है हमारे यहाँ पे भी, ये नहीं कह सकते कि ये यूज़ नहीं होता। उसके बाद इसकी नेक्स्ट डिसएडवांटेज क्या है, ब्रेकेज ऑफ आइटम्स। अब देखो जो प्रोडक्ट सेल हुए उसकी रिकॉर्डिंग करता है, जो परचेज किया उसको रिकॉर्ड करता है, जो टूट गया उसकी इसमें कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड नहीं की जाती, या जो स्पॉयल हो गए किसी वजह से, अगर जैसे हमारे ग्रोसरी स्टोर है सामान ख़राब भी तो होता है, तो उनकी कोई ट्रांजेक्शन नहीं होती इसके अंदर। You can update inventory levels using purchase and sale data. हम लोग हमारे इन्वेंट्री डाटा को अपडेट करते हैं हमारे परचेज और सेल डाटा को, जिससे हमें क्विक रिकॉर्ड मिल जाते हैं। इन केस अगर हमारी कोई भी आइटम टूट जाती है, ख़राब हो जाती है और उसको सेल नहीं हम लोग कर सकते, मतलब अनसेलेबल है, तो it is a considered part of the inventory. तो हम लोग उसको एज अ स्टॉक मान लेते हैं कि ये हमारा स्टॉक पड़ा है। इसके अंदर इन तीनों, मतलब कोई भी चीज़ टूट गई, ख़राब हो गई या बिक नहीं रही, तो उसका कोई अलग से सिस्टम ही नहीं है। वो हम लोग ये मानते हैं कि ये हमारा इतना स्टॉक पड़ा है, उसमें उसको गिनते हैं। तो ये गलत बात है, इसकी डिसएडवांटेज है, क्योंकि वो बिकेगा तो नहीं सामान, तो हम उसको स्टॉक में कंसीडर क्यों कर रहे हैं। नेक्स्ट ये क्या लिखा है, unless there is an actual physical count. जब तक इसके अंदर हम लोग एक्चुअली फिजिकल काउंट नहीं करेंगे to update the broken items की कितनी आइटम्स टूटी हुई हैं data in the system, Perpetual Inventory System stands at a disadvantage. तो वो एक तरह से हमारे लिए डिसएडवांटेज का काम कर रहा है, क्योंकि उसके अंदर हमें पता ही नहीं चल रहा कि हमारे स्टोर्स में एक्चुअल कितना सामान पड़ा है कस्टमर्स के लिए। जो हमें, जैसे हमें 500 पीसेस का ऑर्डर आया है तो वो कंप्यूटर बता रहा है कि 500 पीसेस गोडाउन में पड़े हैं, ठीक है, बट एक्चुअल में गोडाउन में 300 पीसेस हैं, 200 में से कुछ टूटे हुए हैं, कुछ ख़राब हो चुके हैं, कुछ अनसेलेबल हैं। तो उसका तो सिस्टम ने हमें बताया ही नहीं। अब 200 पीसेस की हमें तो कस्टमर के आगे शॉर्टेज पड़ जाएगी ना, तो हमें यहाँ पे फिजिकल चेक करने की ज़रूरत पड़ जाती है कि एक्चुअल जो वो बता रहा है वो चीज़ पड़ी है स्टोर में, तो ये भी एक डिसएडवांटेज है।
तो ये कुछ डिसएडवांटेजेस थी, कुछ इसकी एडवांटेजेस थी, एक हमने इसका मीनिंग किया। तो I hope आपको बेसिक इस क्वेश्चन में आप लोग ये लिखोगे तो क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। इसके अंदर एक फीचर्स भी हैं, फीचर्स के अंदर आप लोग जैसे मैंने आपको समझाया, आप लोग एक एक लाइन का लिख के फीचर भी कर सकते हो। जैसे कि हमारी एडवांटेजेस की ही चार पांच हेडिंग्स हैं, तो आप लोग access to real, uh, time, uh, data है जो, इसकी एक फीचर बना सकते हो। इसी का एक लाइन जो आपको इसमें से अच्छी लग रही है उसकी एक लाइन का फीचर बना सकते हो। सेकंड जो हमारा पॉइंट है उसका एक लाइन का फीचर बना सकते हो। फीचर्स भी आप लोग लिख सकते हो, ये नहीं मैं कह रही। और अगर आप फीचर्स लिखना, अ, नहीं, एडवांटेज नहीं लिखना चाहते तो इन्हीं को फीचर्स के तौर पर प्रेजेंट कर सकते हो। यहाँ पे आप नेम दे दोगे कि सैलेंट फीचर्स हैं इसके, तो इसको प्रेजेंट करोगे क्वेश्चन गलत नहीं होगा। सो I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से क्लियर है। अगर आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, हम लोग आपसे बात कर लेंगे। और दोस्तों इस वीडियो के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मैं आपको, अ, पूरे चैप्टर के ही जो हमारा चैप्टर नंबर थ्री है मटेरियल कंट्रोल Cost Accounting का, इसके दो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट थे। एक हमने last I think last two videos पहले कवर किया था और एक हमने आज कवर किया। सो I hope आपको पूरा चैप्टर के क्वेश्चंस क्लियर है। तो दोनों की कंबाइंड पीडीएफ ही होगी, वो आपको डिस्क्रिप्शन, अ, डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर दूंगी, आप लोग वहाँ से ले लीजिएगा। सो चलिए अब हम मिलेंगे आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।